वीडियो लाइक ज़रूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज़ ये वाला free telegram चैनल ज़रूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिएगा। सारे क्वेश्चन अटेम्प्ट करिए और स्कोर अपना तुरंत कमेंट करके बताइए कितने सही हो रहे हैं, कितने गलत हो रहे हैं, जल्दी से कमेंट करके बताइए।
फ्रेंड्स, मेरा नाम है वैभव और आप लोग देख रहे हैं UP PSC best online coaching YouTube channel. दोस्तों, आज के इस वाले वीडियो में हम लोग जो 780 पेजेस के पीडीएफ को कवर अप कर रहे हैं उसी क्रम में आगे बढ़ेंगे और कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को यहाँ पर कवर अप करेंगे। ये जो पीडीएफ है 780 पेजेस का, इसको study for civil services के द्वारा बनवाया गया है। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके समीक्षा अधिकारी के पेपर के लिए, बीईओ के पेपर के लिए, यूपी पीसीएस के पेपर के लिए। सो अगर आप लोग तैयारी कर रहे हैं इनमें से किसी की भी, अभी तो देखिए आपका समीक्षा अधिकारी का पेपर ऑलरेडी अनाउंस हो चुका है, ठीक है। अब ये जनवरी में प्रोबेबली हो ही जाना है, दिसंबर या जनवरी में, तो बहुत ज़्यादा टाइम नहीं बचा है। सो आई सजेस्ट यू कि अगर आप लोग सीरियस एस्पिरेंट और आप चाहते हैं इसमें सफलता अर्जित करना, तो अगर आप ये 780 पेजेस को कंप्लीट कर लोगे इतने दिनों में, तो आप यकीन मानो आप ईजिली जो है क्रैक कर सकते हो इस एग्जाम को। बाकी इट्स अप टू यू कि आप किस तरीके से करना चाहते हो, बट मैं आपको यही सजेस्ट करूंगा कि इस पीडीएफ को आप परचेस कर सकते हो study for civil services से। कॉन्टैक्ट नंबर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हुए हैं, वहाँ पर जाकर बात करके ऑफिशियल नंबर्स पर आप इस पीडीएफ को ले लो। ये पीडीएफ कंप्लीट करने के बाद फिर कोई समस्या आपको नहीं आने वाली, बहुत ईजिली आप एग्जाम को क्रैक कर सकते हो। बहरहाल यहाँ पर जो वीडियो के माध्यम से हम लोग पीडीएफ को कवर अप करेंगे इसमें टाइम लगेगा। सो अगर आप लोग टाइम या फिर मनी जिसको भी आप चाहो उसको इन्वेस्ट कर सकते हो, बट टाइम जैसा कि बहुत कम है, सो मैं आपको सजेस्ट कर रहा हूँ। बाकी आपका अपना मन है आप क्या डिसीजन लेते हैं। चलिए अब जो है शुरू करते हैं आज के अपने इस वीडियो को। दोस्तों, जो पिछला वीडियो था उसमें हमने न्यूजीलैंड के बारे में पढ़ना स्टार्ट किया था, तो उसी क्रम में आगे बढ़ते हैं। एक एक करके यहाँ पर सारे पॉइंट्स देखते हैं। जो पश्चिमी ढाल है उसको नमी और जंगलों से युक्त क्षेत्र में शामिल किया जाता है। मतलब न्यूजीलैंड का जो वेस्टर्न पार्ट है वहाँ पर बहुत ज़्यादा नमी है और वहाँ पर जंगल बहुत ज़्यादा है। इसके अलावा पूर्व में स्थित वर्षा छाया क्षेत्र में विशाल चारागाह भूमि और उपजाऊ कैटबरी मैदान ये लोकेटेड हैं। तो यहाँ पर ये ज़रूर याद रखना है कि ये कैंटबरी मैदान जो है ये कौन सी कंट्री में लोकेटेड है, तो ये है आपके न्यूजीलैंड में। इस पॉइंट को याद रखिएगा। बाकी अगर हम बात करें तो कारमाइकल गैलीली बेसिन जो है ये भी यहाँ पर ही लोकेटेड है। तो ये जो पॉइंट आप देख रहे हो ना यहाँ पर, चाहे हम यहाँ पर बात करें इस मैदान की कैंटरबरी की या फिर हम बात करें कारमाइकल गैलरी बेसिन की, तो ये दोनों ही न्यूजीलैंड में लोकेटेड हैं। अब ये जो बेसिन है ये विश्व में कोयले के सबसे बड़े अप्रयुक्त भंडारों में से एक है। मतलब इसको यूज़ नहीं किया जा, किया जाता है, बट ये बहुत बड़ा रिजर्व है। नेक्स्ट पॉइंट इसके बारे में है कि कारमाइकल माइन जो है इसको अडानी समूह द्वारा संचालित जो एबट पोर्ट है उससे जोड़ा गया था।
इसके बाद आगे यहाँ पर हम बात करते हैं नेक्स्ट, वो है आपका बोगनविले के। अब ये बोगनविले द्वीप समूह का एक हिस्सा है और जिसमें आपका सोलोमन आइलैंड जो है वो लोकेटेड है, ठीक है। सो बोगनविले
तो आगे चले नेक्स्ट क्वेश्चन को देखें। इससे पहले कुछ एक इन्फॉर्मेशन है आप लोगों के लिए जो बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप लोग उत्तर प्रदेश पीसीएस की तैयारी कर रहे हैं, आप आरओ की तैयारी करना चाहते हैं, बीईओ की तैयारी करना चाहते हैं, इन तीनों एग्जाम की अगर आप तैयारी करना चाहते हैं तो study for civil services के कोर्सेज को आप ज्वाइन कर सकते हैं कंप्लीट तैयारी के लिए। ये वन स्टॉप डेस्टिनेशन है, यहाँ पर आपको सब कुछ मिलेगा जिसमें स्टडी मटेरियल रहेगा, टेस्ट सीरीज रहेंगी, पेड क्विज रहेंगी, सब कुछ आपको एक ही जगह पर मिलेगा और ये सब कुछ सफिशिएंट होगा आपके एग्जाम को क्रैक करने के लिए, एग्जाम को निकालने के लिए। लेटेस्ट ग्रुप स्टार्ट हो चुके हैं और उन ग्रुप में आपको एडमिशन लेने के लिए सिंपली जो ये नंबर मैं आपकी स्क्रीन पर लिख रहा हूँ, इन नंबर्स पर आप कॉल कर सकते हैं। Eight five six four eight eight zero five three zero इस नंबर पर आप संपर्क कर सकते हैं। इसके अलावा nine six nine six zero six six zero eight nine इस नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं या फिर आप seven five two three eight six double four double five इन तीनों में से किसी भी नंबर पर कॉल करके आप हमसे संपर्क कर सकते हैं और ये लेटेस्ट ग्रुप जो है इसमें आप एडमिशन ले सकते हैं।
द्वीप समूह का एक हिस्सा है ये और जिसमें आपका सोलोमन जो आइलैंड है वो लोकेटेड है और ये एक संसाधन संपन्न स्वायत्त द्वीप है जो ऑस्ट्रेलिया से पापुआ न्यू गिनी को विरासत में मिला है। बोगनविले पापुआ जो का पागुना कॉपर माइन है, ये विश्व के सबसे बड़े तांबे के भंडार में से एक है। तो ये वाली पॉइंट भी यहाँ पर याद रखना है कि पांगुना और ये बोगनविले जो है, ये जो कॉपर यहाँ का पूरा एरिया है, माइन है, मतलब ये जो वो माइन है ये बहुत ज़्यादा फेमस है आपका किसके लिए, कॉपर के भंडार के लिए। इसके बाद आगे यहाँ पर बात करते हैं वाइट आइलैंड की। अब ये जो आपका वेहकारी या फिर वाइट आइलैंड है, ये एक सक्रिय एंडीसाइट स्ट्रेटो ज्वालामुखी है। इसके बाद आगे यहाँ पर बात करते हैं जिलेंडिया की। अब जिलेंडिया जो है ये आपका माइक्रो कॉन्टिनेंट है जो कि आपका ऑस्ट्रेलियाई महाद्वीपीय भूभाग से अलग हो चुका है। अब ये जो महाद्वीपीय क्रस्ट का लगभग पूरी तरीके से जलमग्न द्रव्यमान है जो 80 मिलियन वर्ष पहले गोंडवाना लैंड से अलग होने के बाद खत्म हो गया था। न्यूजीलैंड जीलैंड का सबसे बड़ा भाग है जो समुद्र तल से ऊपर है और उसके बाद जो है न्यू कैलेडोनिया का स्थान आता है। मतलब जो सबसे बड़ा इसका पार्ट है वो कौन सा है आपका, न्यूजीलैंड। और उसके बाद सेकंड नंबर पर अगर हम कहें कि साइज वाइज तो वो कौन सा है आपका, न्यू कैलेडोनिया। इसके बाद नेक्स्ट हम बात करें न्यू कैलेडोनिया की, तो न्यू कैलेडोनिया ये ऑस्ट्रेलिया से लगभग 1210 किलोमीटर पूर्व में वनुआतु में, वनुआतु के दक्षिण में, दक्षिण पश्चिम प्रशांत महासागर में स्थित फ्रांस का एक विशेष द्वीप समूह है। तो आपसे ये पूछा जा सकता है कि न्यू कैलेडोनिया इस पर कौन सी कंट्री का वो संचालन होता है, मतलब कौन सी कंट्री इसको कंट्रोल करती है, तो याद रखना है वो कौन सी आपकी फ्रांस है। इसके बाद नेक्स्ट यहाँ पर है कि द्वीप समूह मेलानेशिया उपक्षेत्र का एक प्रमुख भाग है और न्यू कैलेडोनिया ये ज़ीलैंडिया का हिस्सा है, जो प्राचीन गोंडवाना सुपर महाद्वीप का एक भाग है। इसके बाद आगे बात करते हैं यूरोप कॉन्टिनेंट की। अब यहाँ पर क्षेत्रफल की बात करें तो ये तो कुछ खास ज़रूरी नहीं है, ये नंबर्स आपको यहाँ पर याद रखना। बाकी इतना ज़रूर याद रखिएगा कि पृथ्वी की सतह का दो प्रतिशत और ये दुनिया में सबसे बड़ा, छठा सबसे बड़ा महाद्वीप है, मतलब सिक्स्थ प्लेस पर आता है अगर हम साइज वाइज बात करें कॉन्टिनेंट्स की। इसके बाद यहाँ पर बात करते हैं इसमें कितनी कंट्रीज हैं, तो 51 ओवरऑल इसके अंदर कंट्री हैं यूरोप में। यूरोप का सबसे बड़ा देश वो कौन सा है आपका? Russia, Ukraine, France, Spain, Sweden और नॉर्वे। ये जो है सबसे बड़े देश हैं कहाँ के आपके? यूरोप कॉन्टिनेंट के। यूरोप के सबसे छोटे देशों की बात करें तो वेटिकन सिटी, ये रोम में स्थित एक क्षेत्र है और मतलब एनक्लेव समझ लो इसको, ये मात्र आपका point double four square kilometre है। इसके बाद मोनाको की बात करें तो फ्रांस और भूमध्य सागर से घिरा हुआ ये देश है मोनाको। ये छोटे-छोटे देशों की बात हो रही है जो यूरोप में लोकेटेड है। इसके बाद सैन मेरिनो की बात करें तो ये आपका इटली में अवस्थित एक क्षेत्र है। और इसके बाद लिक्टेस्टन की बात करें तो लिस्टेस्टन जो है आपका ये स्विट्ज़रलैंड और ऑस्ट्रिया के बीच में लोकेटेड है। माल्टा की बात करें तो ये आपका सिसली के पास भूमध्य सागर में स्थित एक आइलैंड है। अंडोरा की बात करें, ये इंपॉर्टेंट है, न्यूज़ में रहा है, इसको याद रखिएगा। अंडोरा जो है आपका ये पूर्वी पायरेनीज में लोकेटेड है और उत्तर में इसके फ्रांस है और दक्षिण में बात करें तो स्पेन की सीमा जो है वो इससे लगती है। इसके बाद यहाँ के अगर हम बात करें प्रमुख शहरों की यूरोप के, तो इसमें जनसंख्या की दृष्टि से सबसे बड़े शहर क्षेत्र जो हैं, शहरी क्षेत्र जो है वो कौन से हैं? इस्तानबुल है, मास्को है, लंदन है, सेंट पीटर्सबर्ग है, बर्लिन है, मैड्रिड है, हेलेंस्की है जो कि आपका उत्तरी ध्रुव के सबसे नज़दीक में लोकेटेड मतलब कैपिटल है, ठीक है। तो अगर आपसे पूछा जाता है कि उत्तरी ध्रुव में मतलब या फिर उत्तरी ध्रुव के सबसे नियर बाई कौन सी कैपिटल है, तो आपको याद रखना है कौन सी आपकी हेलेंस्की। इसके बाद नेक्स्ट यहाँ पर बात करते हैं कि प्रमुख द्वीप और द्वीप समूह की, तो नोवाया जेम जेमलिया ये जो रशिया का एक आपका द्वीप है। फ्रांस जोसेफ लैंड ये आपका रशिया के अंदर मतलब रशिया का इस पर अधिकार है। इसके बाद स्वालबाई ये स्वालबार्ड ये आपका नॉर्वे का एक आइलैंड है। आइसलैंड की बात करें, फरो आइसलैंड्स की बात करें जो कि आपका डेनमार्क के अंदर आता है। जीलैंड की बात करें जो कि डेनमार्क के अंडर आता है। द चैनल आइलैंड्स की बात करें ये फ्रांस के अंडर आता है, ठीक है। इसके बाद हम शेटलैंड की बात करें यूके के अंतर्गत आता है। ब्रिटिश आइल्स की बात करें तो ये आयरलैंड के जो कि आपका ग्रेट ब्रिटेन और आइल ऑफ़ मैन उसके बीच में है, ठीक है। इसके अलावा अगर हम बात करें बेली एरिक द्वीप समूह की तो ये स्पेन के अंतर्गत आता है। कोर्सरिका की बात करें तो ये फ्रांस के अंतर्गत आता है। सार्डिनिया की बात करें तो इटली इस पर जो है, इटली का कंट्रोल है। इसके बाद एलो, एलोयन द्वीप समूह की बात करें तो ये भी इटली का ही एक पार्ट है। माल्टा की बात करें तो भूमध्य सागर में संप्रभु देश, ये सब जो हैं आपके मेन आइलैंड हैं यहाँ के। इसके बाद आगे बात करें कि सबसे बड़ी झीलें कौन कौन सी हैं तो लेक डगो लाडोगो, ये आपका रशिया की एक लेक है। लेक वनगा, ये भी रशिया की है। कुप विशेप, ये जलाशय जो है, ये भी आपका रशिया का है। लेक वेनर्न, ये आपका स्वीडन की है। इसके अलावा आपका रापबिट्स जलाशय, ये आपका रशिया का एक जलाशय है मतलब झील समझ लो इसको भी। इसके बाद सर्वोच्च पर्वत की बात करें तो इसमें आपका माउंट एल्बस, ये सर्वोच्च पर्वत है आपका यूरोप का। इसके अलावा आपका मोंट ब्लांक, ये भी आपका यूरोप का सर्वोच्च पर्वत है मतलब सेकंड प्लेस पर है। इसके बाद सबसे लंबी नदियों की बात करें तो वोल्गा, इसके बाद डेन्यूब, उसके बाद आपका यूराल, उसके बाद नीपर और उसके बाद डॉन, ये पाँच इंपॉर्टेंट रिवर्स हैं। अब इसके बाद जो नेक्स्ट हमारा वीडियो आएगा उसमें हम यूरोप की जो प्रमुख पर्वत श्रृंखलाएँ हैं उसको कवर अप करेंगे। अभी तक हम लोग 116 पेजेस को कवर अप कर चुके हैं, 780 इन टोटल हमें करना है। सो वीडियो के माध्यम से आप करोगे तो अच्छा खासा टाइम लगेगा, इसीलिए मैं आपको बोल रहा हूँ कि अगर आप लोग इंटरेस्टेड हो इस पीडीएफ को परचेस करने में, सो ऑफिशियल नंबर्स पर आप कॉल करके इन पीडीएफ को परचेस कर सकते हो। सो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then thank you so much, have a nice day, bye bye.